तो देखिए फ्रेंड्स, मैं आज आप लोगों को ये purse की कटिंग और Stitching दिखाने वाली हूँ। और ये देखिए, ये मैंने मेन मेन फैब्रिक लिया है और ये मैंने टैफेटा फैब्रिक यूज़ किया है। इसके ऊपर देखिए, ये जो कॉलर के लिए हम फ्यूजिंग लेते हैं वही फ्यूजिंग मैंने इसके ऊपर आयरन करके लिया है। और इसकी जो लेंथ है वो थर्टीन इंच मैंने लिया है और इसकी जो विड्थ है वो ट्वेल्व इंच की लिया है मैंने, ठीक है। तो ये टू पीस लिया है, देखिए ये लाइनिंग के लिए लिया है मैंने। और ये जो ऊपर वाला फैब्रिक है इसको हम साइड में रख देते हैं, ये लाइनिंग के लिए मैंने लिया है। अब ये जो लाइनिंग के लिए हमने फैब्रिक लिए हैं, आप चाहो तो कोई और फैब्रिक भी इस्तेमाल कर सकते हैं लाइनिंग के लिए। और ये देखिए, ये फ़ाइल मैंने ले लिया है, जो हम अपने पेपर्स के सेव करके रखते हैं वो फ़ाइल मैंने लिया है। आ, सभी के घर पर ये अवेलेबल होती है। ये देखिए, ये कुछ इस तरह की ये फ़ाइल होती है, ठीक है। ये जो बीच में जो हमारा लगा हुआ है ये मैंने इसको रिमूव कर दिया है। ये थोड़ा सा सॉफ्ट है इसलिए मैंने इसको ये वाली फ़ाइल लिया है, ये थोड़ा सा हार्ड है। तो अभी देखिए, इसकी जो लेंथ मैंने लेना है ये ट्वेल्व इंच लेना है। हमारे जो purse की जो हमारी लेंथ होगी वो ट्वेल्व इंच होगी और इसकी जो विड्थ होगी वो साढ़े नौ इंच की, नाइन पॉइंट फाइव इंच की मैंने इसकी विड्थ रखा है, ठीक है। ये देखिए, ये साढ़े नौ इंच पे मैं निशान लगा रही हूँ यहाँ से और इसको मैं यहाँ से कट कर दूँगी। तो अगर आप लोगों के सही आप लोगों के पास ये फ़ाइल नहीं है इस तरह की, तो आप इसमें थिक वाला जो फॉर्म आता है वो भी यूज़ कर सकते हैं गाइस, ओके। बस ये थोड़ा सा इसकी फिनिशिंग अच्छी आती है, ठीक है। तो अब ये जो लाइनिंग वाला फैब्रिक हमने लिए हैं इसको हम इसके ऊपर रखेंगे और यहाँ से चारों ओर से हम इसको स्टिच करते हुए इसके साथ अटैच कर लेंगे, ठीक है। ये देखिए, इस तरह से हम चारों ओर से इसमें सिल देंगे। और हमने मशीन जो है वो बहुत ही स्लो स्लो चलाना है, ज़्यादा फास्ट नहीं करना है। ये मेरी जो वीडियो है उसको मैंने फास्ट किया है, स्लो मशीन चलाना है वरना आपकी सुई टूट सकती है। तो अभी देखिए, ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक हमारा निकला हुआ है इसको हम कट करके हटा देते हैं यहाँ से। तो आप इसमें कोई भी फैब्रिक यूज़ कर सकते हैं गाइस, जो भी आपका फेवरेट फैब्रिक होगा, आप जिसको आप purse बनाना चाहते हैं अपने ड्रेस के लिए, तो वो फैब्रिक आप इसमें कोई भी फैब्रिक इसमें यूज़ कर सकते हैं, ओके। तो ये मैंने टाफेटा फैब्रिक यूज़ किया है, ये मेरे पास मैंने अपने ड्रेस के लिए इसको यूज़ किया है। तो ये किस ड्रेस के लिए हम बना रहे हैं ये वीडियो आप लोग नेक्स्ट वीडियो में देख सकते हैं। तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ओके। तो ये देखिए, कुछ इस तरह से मैंने इसको कट कर दिया है। और अब हम इसको अपना जो मेन फैब्रिक है उसके ऊपर उल्टा रखेंगे, ठीक है। और यहाँ से हम इसको डबल फोल्ड करते हुए इसमें एक स्टिच लगा देंगे। यही हमारा मेन फैब्रिक है जो अभी हम लगा रहे हैं इसमें। ये देखिए, कुछ इस तरह से आप लोगों को इसमें सिलना है।
ये देखिए मैं नीचे से इसको डबल फोल्ड नहीं कर रही हूँ और यहाँ से देखिए मैं इसमें डबल फोल्ड कर रही हूँ। यहाँ से चारों ओर से हमने इसको बराबर से अच्छे से फिनिशिंग के साथ हमने इसको फोल्ड करते हुए इसमें इस तरह से ये सिल देना है, ठीक है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से हमारा जो मेन फैब्रिक है ये रेडी हो चुका है, ठीक है। तो अभी हम देखिए इसमें बटन्स के लिए ये पट्टी रेडी करेंगे। ये जो फ्यूजिंग है ये मैंने हार्ड वाला फ्यूजिंग लिया है, जो हम कफ में लगाते हैं हार्ड वाला। इसकी विड्थ जो है वन इंच की है और इसकी जो लेंथ है वो साढ़े नौ इंच की है, नाइन पॉइंट फाइव इंच की। तो अभी देखिए इसको हम अपने फैब्रिक पे रखेंगे, ठीक है। और इसको हम यहाँ से इस तरह से फोल्ड करते हुए इसको एक पट्टी बनाएंगे। थोड़ी सी हार्ड पट्टी हमने इसमें बनाना है, ठीक है, क्योंकि हम इसमें अपने बटन्स जो है वो लगाएंगे। ये देखिए चारों ओर से हमने इसको इसी तरह से फिल कर देना है। ये दोनों पट्टी देखिए मैंने इस तरह से ये रेडी कर लिया है। अब हम इसमें अपने होल करेंगे। ये देखिए यहाँ से अभी हमने दोनों एक साथ रखते हुए यहाँ पर एक निशान लगा रही हूँ मैं, पौना इंच के करीब मैंने अंदर की तरफ निशान लगाया है इसमें। और इसको इस तरह से यहाँ पर ये देखिए यहाँ पर होल करेंगे, ठीक है। ये दो होल करना है हमने यहाँ पर, क्योंकि हम हमारे जो बटन है यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए इस तरह से दो दो होल हमने यहाँ पर भी दोनों साथ में ही हमने होल करना है। तो देखिए गाइज ये कुछ इस तरह से मैग्नेटिक बटन मैंने लिया है। ये हम जो purse में लगाते हैं वही बटन से ये ये आपको किसी भी जो शॉप में हम जो धागे वगैरह लेते हैं वहाँ पर मिल जाएंगे। अगर वहाँ पर आप लोगों को अवेलेबल नहीं है तो मैंने इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप ऑनलाइन चाहो तो इसको बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए अब हम इसको यहाँ से इस तरह से रखते हुए इसमें ये निशान ले लेंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर एक कट लगाना है इस तरह से कटर से, ज़्यादा होल बड़ा हमने नहीं करना है, ठीक है। तो देखिए ये होल करते हुए मैंने इसमें ये लगा दिया है। अब देखिए ये एक मैं आप लोगों को लगा कर दिखाती हूँ। ये देखिए ये यहाँ से हमने इसको रखते हुए ये देखिए इस तरह से ये बाहर निकल जाता है और इसके साथ ही ये वाला आता है, ठीक है। और इसको हम यहाँ से ये देखिए इस तरह से हमने इसको दबा देना है, ठीक है। ये कुछ इस तरह से हमारा ये बटन्स जो है ये लग जाते हैं। तो ये कुछ इस तरह से हमारे बटन्स जो है ये रेडी हो चुके हैं। देखिए दोनों बटन, ये देखिए अच्छे से मैं खोल कर दिखा देती हूँ आप लोगों को। तो ये हमारी बटन पट्टी जो है ये रेडी हो चुकी है। अब हम इसको ये जो हमने मेन हमारा जो रेडी किए थे यहाँ पर रखेंगे। ये देखिए इस तरह से तो अभी हम इसको यहाँ से सिलना शुरू करेंगे। अब देखिए गाइस, इसको सिलने के लिए ये जो दाब है इसको हमने रिमूव करना है, ठीक है, क्योंकि हम इसको सिंगल दाब से सिलेंगे। ये जो डबल दाब है हमारा ये वाला, ये देखिए ये सिंगल दाब है, इसको हमने यहाँ पर लगा देना है। ये देखिए यहाँ पर तो मैंने लगा दिया है। अभी सिंगल दाब से ही हमने इसमें सिलना है, ठीक है, वरना ये जो दाब है हमारी, ये हमारे बटन के ऊपर जो है हमारी सुई चढ़ जाएगी, वरना आगे नहीं जाएगी ये हमारी। तो ये सिंगल दाब से ही मैंने इसमें सिलना शुरू किया है, देखिए यहाँ से। और अभी हम इसको इस तरफ लेते हैं। तो अब देखिए गाइज, यहाँ पर मैं जो है ये मशीन यहाँ पर मैं इसको रुका दूँगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमने ये ज़िप लेना है और इसकी जो लेंथ देखिए मैंने कितनी लिया है ज़िप की, ये कुछ इस तरह से मीटर से मिलती है ये ज़िप, ये वाली। ये भी आप लोगों को शॉप पर मिल जाएगी, अगर नहीं मिलती है तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से आप इसको बाय कर सकते हैं। और इसकी जो लेंथ मैंने लिया है ये देखिए ये ट्वेल्व इंच है, ठीक है। तो अब हम इसको यहाँ से दो कर देंगे, देखिए अलग कर दिया है मैंने ये इसको। और यहाँ से थोड़ा सा हम इसको इसके अंदर डालते हुए सिलेंगे, ठीक है, इसको बाहर निकलने नहीं देना है हमने। थोड़ा सा मैं इसको अंदर कर दूँगी यहाँ से, ये देखिए इस तरह से। और इसके नीचे जो है इसकी ज़िप जो है इसके नीचे डालते हुए हम इसमें स्टिच कर देंगे, ठीक है। ये देखिए यहाँ से सिंगल दाब ही आपको लगाना है यहाँ पर। ये देखिए ये अंदर डालते हुए मैंने इसको पूरा इसमें स्टिच कर देना है, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। तो एक साइड की ज़िप जो है वो लग चुकी है, देखिए हमारी। अब जो दूसरी साइड की ये वाली जो ज़िप है हमारी, ये हम यहाँ लगाएंगे, ठीक है। आप लोगों को ध्यान से लगाना है, जो हमारी जो लेंथ है ज़िप की जो हमने एक्स्ट्रा छोड़े हैं वो वाला हमने किस तरफ रखना है वो देखकर ही आपको सिलना होगा इसमें, ठीक है। जो दूसरी वाली ज़िप है उसको भी मैंने थोड़ा सा अंदर कर दिया है, ओके। और यहाँ से मैंने इसकी सिलाई इसमें स्टार्ट की है, ये देखिए यहाँ से मैं इसको चारों ओर से सिलते हुए अपनी ज़िप को यहाँ से सीधे सी अच्छे से इसको रखते हुए इसको फिल कर दूँगी, ठीक है। इसमें ये स्टिच मैं इसमें ये देखिए ये हमने रेडी कर दिया है। अभी ये दोनों ज़िप हमारी एक दूसरे के साथ जुड़ चुकी है, ये देखिए कुछ इस तरह से हमारे ये बटन्स जो है ये लग जाएंगे। तो बहुत ही आसान है इसको बनाना, आप लोग भी इसको बना सकते हैं, ठीक है। आपका कोई भी फैब्रिक ड्रेस हो, कोई भी फैब्रिक में लेके आपका अपना मन पसंदीदा ड्रेस के लिए इसको बना सकते हैं, कोई भी फैब्रिक इसमें आप ले सकते हैं। तो ये ज़िप जो है ये हम बराबर से इसको थोड़ा सा भी एक्स्ट्रा नहीं निकलना चाहिए ये ज़िप, तो हमने इसको इस तरह से ये सिल दिया है। तो चलिए इसका जो अंदर का जो पॉकेट है वो मैं आप लोगों को बता देती हूँ।
तो देखिए यहाँ पर एक और ज़िप मैंने लिया है, यहाँ से इसकी जो लेंथ है वो एट इंचेस है, ठीक है। और ये जो फैब्रिक मैंने लिया है साढ़े नौ इंच का है, ठीक है। और ये जो है ये मैंने साढ़े दस इंच का लिया है, ठीक है। तो पॉकेट के लिए देखिए सबसे पहले हम ये जो रनर है इसका इसके अंदर डाल देंगे। जो आप जब आप लोग ये ज़िप ख़रीदने जाएंगे तब ये इसके साथ मिलता है, आप इसमें जितना चाहे ये रनर आप इसमें ले सकते हैं। देखिए कुछ इस तरह से हमने इसको सबसे पहले ये रनर जो है इसके अंदर डाल देना है। ये देखिए कुछ इस तरह से, ठीक है। तो ये ज़िप हमारी बंद हो चुकी है। अब देखिए गाइज़ यहाँ से हमने अपनी जो पॉकेट है यहाँ से हम इसमें रेडी करेंगे। यहाँ से हम इसको सिंगल फोल्ड करेंगे और इस ज़िप के ऊपर रखते हुए हम इसमें किनारे पे हम इसमें सिल देंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए हमने किनारे पे इसको सिल देना है। तो ये एक साइड से मैंने सिल दिया। अब जो दूसरी साइड है ये वाली, यहाँ पर भी हम इसको इस तरह से सिंगल फोल्ड करेंगे। यहाँ पर ये देखिए इस तरह से, ये देखिए इस तरह से हमने इसको सिंगल फोल्ड करते हुए हमने ये सिल देना है, ठीक है। ये देखिए ये हमारी जो साइड का जो खुला है ये भी मैंने इसको सिल दिया है। अब ये हमारी जो ज़िप है ये ये देखिए ये लग चुकी है। अब ये पॉकेट हमारी रेडी हो चुकी है साइड की, ठीक है। तो चलिए अब इसको अटैच करने के लिए हम साइड का जो फिल करने का है हमने वो बना लेते हैं अभी। अब ये साइड में रख देते हैं इसको। अब देखिए ये फोर पीसेज मैंने लिया है, ठीक है। ये लाइनिंग के हिसाब से मैंने फोर पीस लिया है। अब इसकी लेंथ देखिए ये सिक्स इंच है और इसकी जो चौड़ाई है वो फोर इंच है, ठीक है। और अब हम इसको एक दूसरे के साथ अटैच कर लेंगे। चारों ओर से हमने इसको सिल देना है इस तरह से। ये दोनों पीस को हमने चारों ओर से सिलना है। ये देखिए, ये देखिए ये मैंने इस तरह से रेडी कर लिया। अब यहाँ से डबल फोल्ड करते हुए हमने इसको सिलना है। ये देखिए ऊपर से, ये देखिए यहाँ पर हमने इसको इस तरह से डबल फोल्ड करते हुए इसको सिल देना है। तो गाइज आप देखिए इसको सेंटर करेंगे इस तरह से इस पीस को, ठीक है। अब ये जो हमने मेन हमारा जो purse है ये वाला देखिए ये सेंटर निकालते हैं नीचे से यहाँ पर, और इसको यहाँ पर देखिए मैं एक चौक का निशान लगा देती हूँ यहाँ पर, ठीक है। और इसको हमने यहाँ पर ये जो हमारी ज़िप है इसके नीचे रखना है हमने ये पीस को। ये देखिए यहाँ तक हमने हमारा जो सेंटर है यहाँ पर हम ये निशान लगाएंगे यहाँ पर, और इसको इसके ऊपर यहाँ पर एक स्टिच लगाकर हम इसको बंद कर देंगे, ठीक है। तो दोनों पीस में हमने बिल्कुल ऐसे ही करना है। तो सेंटर का यहाँ पर निशान लगा देते हैं ये दोनों में। ये देखिए यहाँ पर हमने इसको बंद कर देना है, ओके। जिप के नीचे रखना है हमने इस पीस को। अब देखिए मैं यहाँ से इसको स्टिच करते हुए दोनों पीस को इसके अंदर बंद कर दूँगी, ठीक है। तो देखिए मैंने बंद कर दिया। अभी ये जो एक्स्ट्रा हमने फैब्रिक है ये हमने कट करके निकाल देना है। ये देखिए ये कट करके मैंने निकाल दिया अभी। अब हम इसको सीधा कर देते हैं यहाँ से।
ये देखिए कुछ इस तरह से नज़र आएगा आप लोगों को, तो कंफ्यूज नहीं होना है आप लोगों को। ये देखिए इस तरह से अब हम यहाँ से इसको सिंगल फोल्ड करते हुए पूरे में इसको सिल देंगे, इसको भी सिल देंगे। तो ये दोनों मैंने देखिए इस तरह से ये रेडी कर लिया है। अब देखिए गाइज अब हमने क्या करना है इसमें, अब ये जो पॉकेट हमने बनाई थी ये वाली, इसको हमने इसके अंदर रखना है, ठीक है। इसके साथ हमने इसको जोड़ देना है, ठीक है। पूरा नहीं जोड़ना है, बस थोड़ा सा जोड़ना है, एक से दो इंच के करीब हमने इसको जोड़ देना है, ठीक है। ये देखिए दो इंच के करीब मैंने इसको अंदर रखते हुए इसमें जोड़ दिया है, ठीक है। इसके साथ अटैच हो जाना चाहिए ये, ठीक है। इस बात का ध्यान रखें आप लोग। अब हम फिर से इसको उल्टा कर देते हैं, ये देखिए यहाँ से भी ये उल्टा कर देते हैं। तो गाइज़ अभी देखिए ये जो purse है हमारा, ये जो सेंटर हमने लगाए हैं इसका सेंटर हम मिलाएंगे, ये देखिए यहाँ से, ठीक है। इसको हम यहाँ से मिलाते हुए यहाँ से इसको सेट करेंगे इस तरह से अच्छे से, ये देखिए इस तरह से, ठीक है। अब हम यहाँ से इसको सिलना शुरू करेंगे। आपको सेंटर ज़रूर मिलाना है इसमें, ठीक है। ये देखिए अब हम इसको यहाँ से पक्का करते हुए इसको पूरा इसमें लगा देंगे। थोड़ा सा आप लोगों को इसमें आ, मुश्किल आ सकती है, बट don't worry, आपको इसे धीरे धीरे मशीन चलाना है आप लोगों को, ओके। बट ये सिल जाएगा, ओके गाइस। तो देखिए ये कुछ इस तरह से मैंने इसमें अटैच कर दिया है, ओके। तो अब ये जो दूसरा वाला पार्ट है इसको भी हम बिल्कुल सेंटर मिलाएंगे यहाँ पर नीचे से, ठीक है। यहाँ से देखिए इसको भी हम इसी तरह से इसमें अटैच करते हुए इसमें लगा देंगे, ठीक है। अगर आप लोगों को ये फास्ट में समझ में नहीं आ रहा है तो स्क्रीन पर देखिए थ्री डॉट आप लोगों को नज़र आ रहे होंगे, वहाँ पर आप इसको टच कीजिए, वहाँ पर स्लो और फास्ट का ऑप्शन मिलता है, आप इसको स्लो करके भी देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये हमारा जो purse है ये दोनों साइड से बंद हो चुका है, ये देखिए, ठीक है। ये कुछ इस तरह से आप लोगों को ये purse नज़र आएगा। तो देखिए कैसा ब्यूटीफुल सा फिनिशिंग से हमने ये purse को रेडी कर दिया है, देखिए। तो अब देखिए यहाँ पर जो है ये रनर जो है यहाँ से हम इसमें डाल देंगे। ये बहुत ही आसानी से चला जाता है। आप फर्स्ट बार अगर आप लोग कर रहे हैं तो आप लोगों को थोड़ी सी मुश्किल आ सकती है, बट ये हो जाता है गाइस, ठीक है। आप लोग कोशिश करेंगे तो ज़रूर आप लोगों को ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए मैंने अभी इसमें डाल दिया है थोड़ा सा। अब इसको ओपन करते हैं और यहाँ से हम इसको इस तरह से बंद कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारी ज़िप जो है वो लग चुकी है अभी।
तो अब देखिए यहाँ से हमारी ज़िप जो है वो बाहर ना निकले, इसलिए हम इसको यहाँ से बंद करेंगे, ठीक है। तो देखिए ये एक पीस मैंने लिया है, ये जितनी हमारी ज़िप है उसे हाफ इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने इसमें चारों ओर से ले लिया है। तो अब हम इसको यहाँ से डबल फोल्ड करेंगे, ये देखिए इस तरह से यहाँ से भी हम इसको फोल्ड कर देंगे, ठीक है। अच्छे से फोल्ड करना है आप लोगों को। ये देखिए ये यहाँ से भी मैं इसको फोल्ड कर देती हूँ और इसको ज़िप को जो है मैं इसके बीच में रखूँगी यहाँ से, ये देखिए इस तरह से, और मैं इसको यहाँ से बंद कर दूँगी, ठीक है। पक्की सिलाई हमने इसमें लगाना है ताकि ये जो हमारी हमारा जो रनर है ये बाहर ना निकले यहाँ से, ठीक है। इसलिए हम इसको बंद कर रहे हैं यहाँ से। तो ये देखिए ये मैंने यहाँ से पक्का कर दिया है इसको। अब हमारा जो ज़िप है ये फिक्स हो चुकी है, ठीक है। ये देखिए अब हम इसको यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए अब ये हमारी जो ज़िप है ये देखिए यहाँ से ये नहीं निकलेगी, ठीक है। तो देखिए ये हमारी पॉकेट है हमारी, ये हमारी ज़िप यहाँ से ओपन होगी, यहाँ से बंद हो जाएगी। तो गाइस देखिए अब ये जो हमारा purse है ये रेडी हो चुका है। आप इसको चाहो तो इस तरह से भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं इसमें थोड़ा सा जो है और इसमें डेकोरेट करूँगी। तो कुछ इस तरह से मैंने purse ये रेडी कर दिया है। अब देखिए गाइस ये हमारा जो purse है इसके ऊपर ये मैंने थोड़े से जो स्टोन ले लिया है, देखिए कुछ इस तरह के, इसको मैं इसके ऊपर यहाँ पर लगा दूँगी, ठीक है। तो आप चाहो तो इसको ऐसे भी यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे ये अपने ड्रेस के लिए यूज़ करना है। तो मैं इसको ये देखिए ये जो ग्लू गन आता है इसको यहाँ पर लगा दूँगी और इसको इसके साथ अटैच कर दूँगी, ठीक है। तो देखिए गाइस अभी मैंने ये purse जो है ये रेडी कर दिया है और ये हमने अपने ड्रेस के लिए रेडी किया है। आप लोग ये हमने कौन से ड्रेस पर रेडी किया है ये आप देखना चाहते हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो नेक्स्ट वीडियो मत देखना मत भूलिएगा, ठीक है। तो उसी ड्रेस के लिए मैंने ये purse रेडी किया है। तो वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मेरी वीडियोस को। तो मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ढेर सारा ख्याल रखिए और फॉलो कीजिए मुझे Instagram पर, फेसबुक पर भी। बाय, अल्लाह हाफिज़।